प्रियरंजन और आज किस एपिसोड में डिलाइंस इंडस्टी स्टॉक को डिस्कस करेंगे डिलाइंस इंडस्टी स्टॉक देखो तो लगबग 1.2% की गिराबट में है और इसने ही पूरे बजार की एसी तैसी कर रखी है तो अभी अगर 25-20 के नीचे अगर दो दिन भी सस्टेन किया तो बड़े क्रेस जैसे आपको दिखेंगे 25-20, 25-50 दिखेगा जब यह स्टॉक 28-40 के आसपास ट्रेट कर रहा था तो 27-20 जैसा लेवल हमने कहा था आपको कि मेरा एक्सपेक्टेशन है और अगबग इसी के आसपास दिख रहा है कल 8 अक्टूबर है जितने भी राइट इसू वाले सेर हैं अनपेड वाले उनको पेड कर देना चाहिए अगर आप बुनस के इलेजिबल होना चाहते हैं तो यहां देखें तो पुरा बजार में ही सेवियर सेलिंग रहा है और इस समय मेरे प्रीमियम टेलिग्राम को भी जॉइन कर लो पूरा अपडेट अगर बजार के अंदर अगर आपको चाहिए तो यह टेलिग्राम के बीना आप अपडेट नहीं पा सकते हैं और इस समय डिलाइंस पावर की डिलेवरी तो बेटर है बट ट्रेंड इस कंटिन्यू मिसिं का ही दिखा देता हूं कि विकली टाइम फ्रेम पे देखो क्या दिख रहा है पहले हमको क्या दिखा कि यह एक जो ट्रेंड लाइन है यह ट्रेंड लाइन इसने ब्रेकडाउन किया क्या कि इस ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेकडाउन किया जो की सपोर्ट कंटिन्यूस हो र दिखा सकता है अगर आप लोंग चाहते हैं तो उपर नहीं बहुत ज़्यादा तो मिनिमम ट्वेंटी सेवें नाइन्टी ट्वेंटी एट थाउड़ेट रेजिस्टेंस होगा तो 2800 के उपर का जब तक ट्रेंड नहीं दिखे रिवर्सल तो एक्सपेक्ट करना ही नहीं है आ यहां से आया थोड़ा यहां पर रिट्रेस करें और एक रिवर्सल आए और उसके बाद सेलिंग आए तो जो अल्रेडी शॉट डेरिविटिव्स के थ्रू है उनके लिए ठीक है लेकिन फ्रेस यहां पोजिशन लेना दोनों ही साइड रिस्की हो सकता है क्योंकि